हालो गाइस तो बिग बेस्टी टुइडी लीग की तो 6-6 मैच चल गए तो 7 मैचेस होने वाला है और ये मैच जो है 7 मैच जो है ये मैच टाक्राने वाला है आपस में 2 टीम बोहें मेलबॉन स्टार्स बैसे से होबार्ट हीुरिकेंस ये जो दो टीम है दोनों टीमों के पास अच्छी अच्छी प्लियर है, अच्छी अच्छी हीटर है, बॉलर भी है, यह जो मैच है, यह मैच सो होगा, होबर्ट हिरुकेंस की जो होम ग्राउंड है, उस पर और यह जो दो टीम है, दो टीम पिसले एक-एक मैच खेल चुका है, एक-एक मैच खेलने से यह मेल पॉइंट एविल सबसे निछे है और होबर्ट हिुरीकेंस है पॉइंट एविल पर तिन नंबर पर तो यह जो मैश है यह मैश भी एक आच्छी मैश होने वाला है तो देखते हैं यह जो दो टीम है दो टीमों की कौन-कौन की प्लेयर इस मैश में खेल सकती है तो यह जो मैच है होबर्ट हुरिकेंज के साथ इस मैच में खिल सकती है 70-20 में बोहे डार्ची शॉर्ट मैथू होएच, बेंड, मैद्रोमाट, जोर्ज बेली, जेम्स फुल कोर्णर, जोफरा आर्चार जैसे खातरनक बॉलर यह होबर्ट जो टीम है इस टीम पर है तो यह जो जेम्स फुल कॉर्णर और यह जो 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 फ्रार्चार है बहुत एक आच्छी बॉलर है और यह जो दो बॉलर है जो जो फ्रार्चार को तो डेथ ओबर की बॉलर की बॉलर कहती है क्योंकि यह जो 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 फ्रार्चार की बॉ बहुत एक आच्छी बेट्समेन है यह तो पहले अपनी दिमाग गरम करके खिला था लेकिन बात में यह जो धीरे धीरे डार्ची शोट ने ठाने देमाग से खेलता है और बहुत हुशीयरी से खेलता है यह डार्ची शोट डॉमिस्टिक वाण डेकप में हाइस्ट स्कूर किया था 256 किया था बहुत ही हाइस्कूरिंग किया था 199 छक्का लगाई थी ये हॉबर्ट हुर्ट हिरुकेंस की जो डाची शॉट है ये बहुत एक खतरनक बैस्मेन बन सकती ही यूध डाची शॉट और पिसले मैस में भी देखा होगा कितना अचा खिला है और George Bailey भी अच्छी एक खिलोर है इस हवबर्ट हिरिकेंस के साथ तो देखते हैं मेलबोनेस्टर के पास कौन कौन टीम मैं खिल सकती है वो तो हाद चुका है अपनी पहला मैच तो यह जो मेलबोनेस्टर है मेलबोनेस्टर के साथ खिल सकती है गलीन मैकस्वेल जो इस टीम की क मार्कोस एंटोंइस बालर डिी इही टीम भी अच्छी टीम है लेकिन यह जो तीमी इस टीम के आये जो प्लिया सोमिंड वेटपा को बहुत candles है डीजे ब्राबो जैसा ओल राउंडर है ये टीम भी आच्छी टीम है लेकिन ये जो टीम है वो ये इस टीम की आए जो प्लियार है ग्लीन मैक्सवेल डीजे ब्राबो बेंडाक जो ये जो ये सब जो मैन है मेलबोर्न एस्टर की बहुत सारी हीटर है ये अगर टीक जाए त इस की एक्सिएंस बहुती ज्यादा है क्योंकि डीजे ब्राभोु ने एपील खेला था टी शेदर आंगी। पर और यह जो पीच है इससे पीच की अगर रीपोर्ट दिखा जाय तो फस्टे इनिंग्स हाइंस सथिक्ट हो सकती है इससे पीच में बहूं Joy 2025 क्योंकि इसमें ज्यादादार फास्टे ज्यादास निंग्स कि जो T20 होता है वो मैच हो चुक है 28 बार ये टोटल मैच हुआ इस पीच पर और उसमें से फास्ट बैटिंग टीम जीता है 15 बार और सेगेंड बैटिंग टीम जीता है 13 बार तो फास्ट बैटिंग थोड़ा सा आगे है ये होबार्ट हीरिकेंस के पीच पर और ये जो पीच है इस पीछ पर हाइस्ट रान भी बानता है लंबी लंबी स्कोर भी बानता है तो इस पीछ की जो हाइस्ट स्कोर है बो है 209 और जो यह जो पीछ है चेज हाइस्ट पेज है 166 तो यह जो पीछ है एक हाइस्ट स्कोरिंग पीछ है और एक बॉलिंग पीछ भी कहलाती है यह जो प्रफारा नहीं है उतना ज्यादा लंबी भी नहीं है तो चार्च लागाना आसानी होगी इस पीछ पर देखते क्या होता इस 70-20 में तो यह जो मैच है बॉला और बैटिंग यह पीछ की रिपोर्ट देखते हुए यह जो दो टीम है दो टीम ही सेम टू सेम है लेकिन यह जो ह होबर्ट हिर्यूगिन्स की होम ग्रांड है तो उसको तोश्य थोड़ा सा तो फाइदा मिलेगी है अपनी होम ग्राउड़ PM पर और यह जो टीम है बहुत ऑच्छी टीम है जर्ष बेली जैसा खातरक भेर्सम tota ने Madam Kin जैसा बॉलर और डाची शॉट जैसा बेर्स में है, तो यह जो मैच है Mylvode N常还 अगर सेम टू सेम report दik prescription है, क्योंकि यह जो team है बहुत balancing team है, तो मैंने प्रडीक्शोल हाई, इस match में 7 2210", बीग बेश की विनर अब दी होबर्ट ही रिकेंस के साथ जाना आप लोको को फाइदा हुस लगती है तो यह था मेरे प्रेडिक्शन और मिलते है आगले वीडियो में तो ज्यादे ज्यादे आभे भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिक